नमस्कार दोस्तों आज हम जानेंगे कि सोलर पंप से सिचाई कैसे होती है और क्या कितने में कैसे पड़ा है अगर आप छोटे किसान है तो सिचाई के लिए आपको यह सबसे बेश्ट रहेगा तो हम दिखाते हैं कितना पानी दे रहा है यह देखिए यह मात्र हमारा सव वाट का पैनल है जैसे यह देखिए हमने बैगन खेती की है 20 पेंड लगाया होने घर के लिए तो हम आपको दिखा रहे हैं मोटर कहां पर है और सोलर कहां पर है चलते हैं अपने मोटर के पास यह लगवग हमारी 20 फीट की पाइप है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें उसके बाद हमने अलग से पाइप जोड़ा है 20 फीट की पाइप यह हमारी टोटल मिला के 130 फीट है यह देखिए हमारे मोटर यहां पर लगी है और यह तार गया हुगा है तार गया है और पाइनल वह लगा है अनली शववाट तो आपको पाइनल दिखाते हैं कि यह देखिए हमारे पाइनल है कि आपको मोटर भी क्यासे हैं अ कि यह हमारी मेटा मोटर लगी है नाले में यह देखिए लगड़ एक इंची पानी दे रहे हैं मोटर हमारी यहां आपको मेटाली बिखाते हैं यह देखिए कि यहां पर हमारा मकान भी त्यार हो रहा है और यह सिचाई लगी हुई है तो हम आपको दिखाते हैं कि हमारा पाइनल सही चल रहा है इसलिए हम आपको यह पाइप पाइनल के पास भी ले चल के दिखा रहे हैं आपको पानी इतना दे रहा है हमारा मोटर हम आपको मोटर के पास लेचान एक सोलर के पास आपको दिखाते हैं कि अगर दो हम आगे हैं सोलर के पास यह देखिए पानी दे रहा है इतना इसके बाद हम सोलर के सामने गापको दो हते हैं कि अपिए निदेनन बाद में हो गईंगे यह देखिए पानी गँड हुख हो थे भशे सब्सक्राइब आपको अगर आपको थोड़ा सी चाई करने के लिए चाहिए तो यह सब्सक्राइब सब्सक्राइब आपको यहां से हमारे चारों तरक खेती है धान की और यह नाला है कि पर यह लगे हुए है कि आपको दिखाते हैं आपके पास यहां पाइब चटका के देखते हैं कि ना पानी दे रहा है फिर से और यह मोटर हमारी दो जार रुपए कि है कि आपको पानी दे रहा है और यह मोटर हमारी दो अजार रुपए कि है रहा है